Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. Hindustan Zinc के स्टॉक के क्वार्टर थ्री के नतीजे आ चुके हैं और क्वार्टर थ्री के नतीजों में स्टॉक का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल रहा है। ना केवल यहाँ पर क्वार्टर ऑन बेसिस पर रिजल्ट स्टॉक के अच्छे, बल्कि ईयरली बेसिस पर भी स्टॉक के शानदार नतीजे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। अगर ऑल फिगर्स देखी जाए तो आपको इन करोड़ में देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर मेनली फोकस कर लेते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर स्टॉक के नतीजे कैसे देखने को मिल रहे हैं। अगर आप इसकी टोटल इनकम देखेंगे तो वो आप देख सकते हैं eight thousand two hundred and sixty nine crore rupees की देखने को मिल रही है। यानी कि आप यहाँ पर से इजीली देख सकते हैं जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर काफ़ी अच्छी जंप इनकम के अंदर हमें देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर स्टॉक के एक्सपेंसेस देखा जाए one thousand sorry four thousand four hundred and eleven crore rupees के स्टॉक के एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं। यानी कि जितना स्टॉक को यहाँ पर इनकम हो रही है उससे आधे लगभग एक्सपेंसेस स्टॉक के देखने को मिल रहे हैं। इनको डिडक्ट कर कर अगर प्रॉफिट बिफोर द टैक्स की बात की जाए तो three thousand eight hundred fifty eight crore rupees के स्टॉक के यहाँ पर एक्सपेंसेस हमें देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर इसके नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो two thousand seven hundred and one crore rupees का स्टॉक को यहाँ पर नेट प्रॉफिट हो रहा है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर सबसे अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर लगते हुए देखने को मिल रहे हैं, यानी कि क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर स्टॉक के अंदर ग्रोथ होते हुए देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर स्टॉक के अर्निंग पर शेयर की बात की जाए 6.39% का यहाँ पर स्टॉक की अर्निंग देखने को मिल रही है, जो कि पिछले क्वार्टर में 4.77 की थी और उसके पिछले क्वार्टर में 5.21 की हमें देखने को मिली थी। तो यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर तो रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे लगते हुए देखने मिल रहे हैं, जहाँ पर हमने कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स के ऊपर अभी बात की। अब एक बार इसके सेगमेंट रेवेन्यू के ऊपर भी बात कर लेते हैं कि सेगमेंट रेवेन्यू आखिर स्टॉक को कहाँ कहाँ से और कितना जनरेट होते हुए देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं zinc, lead, other and silver metal. अगर ये सारा हम सेगमेंट रेवेन्यू की बात की जाए seven thousand eight hundred and eighteen crore rupees का सेगमेंट रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। यहाँ पर भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ग्रोथ देखने को मिल रही है सेगमेंट रेवेन्यू के अंदर। रेवेन्यू फ्रॉम द ऑपरेशंस की बात की जाए और अदर ऑपरेटिंग इनकम की बात की जाए तो टोटल ऑपरेटिंग इनकम यहाँ पर हमें seven thousand nine hundred and ninety crore rupees की देखने मिल रही है। Again quarter on quarter basis पर यहाँ पर हायर जंप देखने को मिल रही है। सेगमेंट रिजल्ट्स की माने तो टोटल सेगमेंट रिजल्ट्स यहाँ पर three thousand six hundred and eighty crore rupees का देखने को मिल रहा है। Profit before the interest and tax three thousand six hundred eighty five crore rupees का देखने को मिल रहा है और प्रॉफिट बिफोर द टैक्स की बात की जाए तो वो three thousand eight hundred and fifty eight crore rupees का देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर काफ़ी अच्छी यहाँ पर एक अच्छा खासा यहाँ पर ग्रोथेबल मूवमेंट देखने को मिल रहा है। सेगमेंट एसेट्स की बात की जाए तो जहाँ पर zinc, lead and silver twenty one thousand four hundred and thirty one crore rupees का, वाइंड एनर्जी की तरफ से आप देख सकते हैं सेगमेंट एसेट six hundred and thirty crore rupees के देखने मिल रहे हैं और अनलोकेटेड की बात की जाए तो वो हमें eighteen thousand five hundred and thirty four crore rupees के देखने मिल रहे हैं। अगर टोटल सेगमेंट एसेट देखी जाए तो वो हमें forty thousand five hundred and ninety five crore rupees के देखने को मिल रहे हैं, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात यहाँ पर देखने को मिल रही है असेट्स के अंदर। लेकिन अगर हम इसके पिछले क्वार्टर के अगर असेट्स की बात की जाए सेगमेंट एसेट्स की, तो वो एज कंपेयर टू इस क्वार्टर के काफ़ी अच्छे रहे थे।
सेगमेंट लियाबिलिटीज देख सकते हैं तो यहाँ पर वो टोटल देखने को मिलेगी आपको nine thousand one hundred and seventy one crore rupees के। अगर कैपिटल एम्प्लॉयड देखा जाए तो thirty one thousand four hundred and twenty four crore rupees का यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर ऑपरेटिंग मार्जिन हमें बताई गई है, जो कि आप देख सकते हैं फोर्टी सिक्स परसेंटेज तक की ऑपरेटिंग मार्जिन यहाँ पर देखने मिल रही है। Net profit margin thirty four percentage तक की, डेप्ट सर्विस का कवरेज रेशियो की देखा जाए, बात की जाए तो five point fifty four times देखने को मिल रहा है। Interest service coverage ratio one hundred and one point seventy five times देखने को मिल रहा है। ये सारी बातें हमें रेशियो भी यहाँ पर एग्जैक्टली बताए जा रहे हैं, जहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर कंपेयर कर कर। अब यहाँ पर स्टैंड लोन रिजल्ट्स के ऊपर फोकस कर लेते हैं और यहाँ पर से फिर हम इस रिजल्ट्स को समाप्त कर देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं टोटल इनकम स्टॉक की eight thousand two hundred and sixty nine crore rupees की देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस की बात की जाए तो four thousand four hundred and eleven crore rupees के स्टॉक के एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं। प्रॉफिट बिफोर द टैक्स की बात की जाए तो three thousand eight hundred and fifty eight crore rupees के स्टॉक के यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर भी हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर जंप देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो two thousand seven hundred and one crore rupees का स्टॉक को यहाँ पर नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ग्रोथ करते हुए देखने को मिल रहा है। Earning per share six point thirty nine का देखने को मिल रहा है। यहाँ पर भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ग्रोथ देखने को मिल रही है स्टॉक के अंदर। सेगमेंट रेवेन्यू देख सकते हैं आप यहाँ पर टोटल 7,818 करोड़ रुपीस का segment revenue, revenue from the operation 7,841 crore rupees का। सेगमेंट रिजल्ट्स देखेंगे तो आपको देखने मिलेंगे 3,680 करोड़ रुपीस के। आप यहाँ पर देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इस क्वार्टर में काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। ठीक उसी तरह अब यहाँ पर सेगमेंट असेट्स और लियाबिलिटीज़ के ऊपर फोकस किया जाए तो segment assets and segment liabilities भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि fourteen thousand five hundred and ninety five crore rupees की और सेगमेंट लियाबिलिटीज़ यहाँ पर nine thousand one hundred and seventy one crore rupees की देखने को मिल रही है। ठीक उसी तरह यहाँ पर ऑपरेटिंग मार्जिन भी बताई गई है स्टॉक के रिलेटेड। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर हाईलाइटेड पॉइंट्स अगर क्वार्टर के हिसाब से यहाँ पर बताए जा रहे हैं, जो कि यहाँ पर प्रेस में आपको देखने मिलेंगे। यहाँ पर क्यू टू, क्यू थ्री और क्यू वन यहाँ पर नाइन मंथ्स के रिजल्ट्स, यहाँ पर सेल्स जिंक की कितनी हुई है, लीड की कितनी हुई है, silver and other total EBITDA कितना रहा है, ये सारी बातें यहाँ पर फाइनेंशियल समरी स्टैंड लोन के अंदर आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, उसी तरह यहाँ पर कंसोलिडेटेड का भी यहाँ पर चार्ट गिवन दिया गया है। आप इसका स्क्रीनशॉट कर लेना ताकि ये आपको लिए इन्वेस्टमेंट के अंदर काफ़ी ज़्यादा कंपनी की जो अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हैं, एनालिसिस करना चाहते हैं, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। So I hope so Vedanta stock के रिलेटेड ये जो रिजल्ट्स थे Hindustan Zinc के, आप यहाँ पर समझ चुके होंगे। और आज की अगर ट्रेडिंग की बात की जाए Hindustan Zinc की, तो स्टॉक के अंदर एक से डेढ़ परसेंटेज तक की तेज़ी भी देखने को मिली थी और साथ ही साथ स्टॉक का वॉल्यूम 24 लैक्स के करीब करीब का देखने मिला और आज का वॉल्यूम स्टॉक का काफ़ी यहाँ पर हाई हमें देखने को मिला था। So thank you so much.